स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल SG Foodworld में। मैं लौटी हूँ एक और टेस्टी डिलीशियस बहुत सिंपल रेसिपी के साथ, जिसका नाम है सेवियों की खीर। इसे अलग-अलग नामों से बुलाया जाता है, vermicelli, मीठे जवे, मीठी Seviyan. बहुत ही टेस्टी लगती है। फेस्टिव सीज़न में तो ये ज़रूर बनाई जाती है। जब भी मीठा खाने का मन करे आप इस रेसिपी को आसानी से बना सकते हैं। इस रेसिपी की शुरुआत करने से पहले आइए दोस्तों SG Foodworld को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। बिना किसी देरी के चलिए बनाते हैं खीर। एक पतीला लिया है मैंने यहाँ पे, आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं भारी तले का। उसमें डालेंगे वन के जी फुल क्रीम मिल्क। याद रखिएगा फुल क्रीम मिल्क ही लें, क्योंकि फुल क्रीम दूध की वजह से ही खीर में टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इसमें उबाल आने देंगे हाई फ्लेम पर। जब तक दूध में उबाल आता है एक काम कर लेते हैं, चार पांच strands ऑफ केसर एक कटोरी में डाल के, गर्म दूध डाल के उसे भिगो लेते हैं ताकि कलर अच्छा आ जाए इस खीर में। आमतौर पर सर्दियों में केसर का यूज़ किया ही जाता है खीर में, कलर भी बहुत अच्छा आता है, साथ के साथ केसर के फ़ायदे भी बहुत हैं। उबाल आ चुका है, फ्लेम को मीडियम आंच पर कर देंगे और जो केसर हमने भिगोया था वो इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही इसमें ऐड करेंगे आधी कटोरी vermicelli. मैंने यहाँ पे रोस्टेड vermicelli ली है। अगर आपके पास रोस्टेड नहीं है तो आप उसे रोस्ट करेंगे घी में पहले, फिर इसमें ऐड करेंगे। हल्की आंच पे रोस्ट कीजिएगा। जब खुशबू आने लगेगी मतलब ये रोस्ट हो चुकी होगी। आधी कटोरी vermicelli मतलब आधा कप यानी कि सौ ग्राम। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मीडियम आंच पे इसे पकाएंगे और साइड से बिल्कुल नीचे तले से हिलाते रहेंगे ताकि दूध लगे ना। खीर में डालने के लिए आठ से दस बादाम तीन से चार घंटे पहले भिगो दें। अगर आप भूल जाते हैं तो आधा घंटा पहले गर्म पानी में भी भिगो सकते हैं। खीर को अच्छे से पकाने के लिए स्लो से मीडियम आंच पर पकाएं ताकि टेस्ट भी अच्छा से आए और कड़ भी अच्छे से जाए। अब इसमें डालेंगे आठ से दस काजू जिनको टुकड़ों में काट लिया था और आठ से दस ही Kishmish. जो बादाम हमने भिगोए थे उसको भी काट के टुकड़ों में वो भी डाल देंगे और थोड़े से टुकड़े बचा लेंगे गार्निश के लिए। जब से हमने vermicelli डाली थी तब से दस मिनट के बाद हमने ड्राई फ्रूट्स ऐड किए हैं और देखिए अच्छे से पक रही है ये। जो हमारी vermicelli थी बहुत पतली सी थी, अब देखिए पकनी शुरू हो गई है। जब ये बिल्कुल पक जाएगी तो बिल्कुल डबल हो जाएगी साइज़ में। बहुत बढ़िया सी खुशबू आनी शुरू हो गई है। अभी और दस पंद्रह मिनट पकेगी ये मीडियम आंच पर। देखिए दूध और vermicelli अब अलग-अलग नहीं नज़र आ रही हैं।
इस समय चीनी ऐड कर देंगे। मैंने यहाँ पे 40 ग्राम चीनी डाली है, यानी कि एक चौथाई कप या फिर पौनी करची। अच्छे से मिक्स कर लेंगे चीनी डालने के बाद, नहीं तो चीनी नीचे लग सकती है। इस टाइम पे ही आप Elaichi powder डाल दीजिए। मैंने यहाँ पे दो से तीन इलायची का दानों का पाउडर बनाया है और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक चौथाई टीस्पून यानी Elaichi powder और चीनी बिल्कुल एंड में डालिएगा जब बिल्कुल vermicelli पक जाए और kheer बिल्कुल रेडी होने लग जाए। Elaichi powder इस समय इसलिए डालते हैं क्योंकि इलायची की खुशबू बरकरार रहती है kheer में, टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और बस तीन से चार मिनट पका के गैस बंद कर देंगे। Kheer बिल्कुल रेडी है, बहुत ही टेस्टी लगती है। आप किसी भी फेस्टिव सीज़न पे बनाएं या कभी भी आपको मीठा खाने का मन करे डिनर के बाद, तो ये रेसिपी बहुत ज़बरदस्त है। आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और मेरे साथ शेयर कीजिएगा अपने एक्सपीरियंस और फीडबैक कि कैसी लगी ये रेसिपी। अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ भी शेयर कीजिएगा इस रेसिपी को। अगर आप चाहते हैं कि मैं कोई ऐसी रेसिपी की वीडियो लाऊं जो कि आपकी मनपसंद हो, तो नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए उस रेसिपी का नाम। मैं मिलूंगी अगली बार नई और टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, take care. Don't forget to like, share and subscribe.